गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS LIVE LEARNING में और मैं हूं रमेश सिंह। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Google Duo app की और जानेंगे Google Duo app की all A to Z settings के बारे में। सो अगर आप video calling app Google Duo का यूज़ करते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में Google Duo app की all settings और फीचर्स के बारे में आप सीखने वाले हो। इसलिए वीडियो को एंड तक ध्यान से देखना, पसंद आए तो लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। इसी के साथ अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो RMS LIVE LEARNING को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस भी ज़रूर कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, हमेशा की तरह बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते ही होंगे, Google Duo app को ओपन करते ही जो सबसे पहला पेज ओपन होता है वो आपकी कॉल हिस्ट्री का होता है, जिसमें आप अपनी सभी इंडिविजुअल्स या फिर ग्रुप्स की वीडियो या फिर ऑडियो कॉल हिस्ट्री देख सकते हैं। यहाँ पर न्यू कॉल ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट से किसी भी कॉन्टैक्ट के साथ वीडियो या फिर ऑडियो कॉल कर सकते हैं, उसे मैसेज भेज सकते हैं। जिन कॉन्टैक्ट्स को आप अक्सर कॉल करते हैं उनकी हिस्ट्री आप Google Duo के होम पेज पर देख सकते हैं। इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट को ओपन करके आप उसके साथ फिर से कन्वर्सेशन कर सकते हैं। सी हिस्ट्री ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस पर्सन के साथ अपनी टोटल कॉल हिस्ट्री देख सकते हैं। सेंड अ हार्ट ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस यूज़र को हार्ट मैसेज सेंड कर सकते हैं और वीडियो कॉल करने के लिए यहाँ पर आपको कॉल ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। ऑडियो कॉल करने के लिए इस आइकन पर क्लिक करना होगा और अब अगर आप इस आइकन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपका कैमरा ऑन हो जाएगा और यहाँ से आप अपनी वीडियो रिकॉर्ड करके इस कॉन्टैक्ट को सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर फिल्टर्स ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपनी वीडियो में अलग-अलग फिल्टर्स ऐड कर सकते हैं और इफेक्ट्स ऑप्शन पर क्लिक करके वीडियो रिकॉर्डिंग में अलग-अलग इफेक्ट्स भी डाल सकते हैं। यहाँ से दोस्तों आप अपने मोबाइल का कैमरा फ्लिप कर सकते हैं, उसे बैक कैमरा में स्विच कर सकते हैं या फिर फ्रंट कैमरा में मूव कर सकते हैं। अपनी मोबाइल गैलरी से फोटो या वीडियो सेंड करने के लिए यहाँ पर आपको इस आइकन पर क्लिक करना है और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर वीडियो ऑप्शन सिलेक्टेड है, तो ऐसे में अगर आप इस सर्कल पर क्लिक करेंगे तो वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी और आप अपनी वीडियो रिकॉर्ड करके इस कॉन्टैक्ट को सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर फोटो ऑप्शन को सिलेक्ट करके और फिर इस सर्कल पर क्लिक करके अपनी फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं और इस कॉन्टैक्ट को सेंड कर सकते हैं। वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करने के लिए यहाँ पर आपको वॉइस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और फिर इस सर्कल पर क्लिक करके आप अपना वॉइस मैसेज रिकॉर्ड कर सकते हैं, इस कॉन्टैक्ट को सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर लास्ट पे नोट ऑप्शन पर क्लिक करके आप कोई भी मैसेज टाइप करके इस कॉन्टैक्ट को भेज सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ बेसिक फीचर थे जिनके बारे में आप जानते ही होंगे। इसके बाद कौन-कौन से फीचर्स आपको कॉन्टैक्ट हिस्ट्री में मिलते हैं, चलिए वन बाय वन करके जान लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर टॉप राइट कॉर्नर में ये थ्री डॉट्स पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह से कुछ और ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो यहाँ पर व्यू कॉन्टैक्ट ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस पर्सन की कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, फ़ोन नंबर देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर व्यू फुल हिस्ट्री ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस पर्सन के साथ अपनी फुल कॉल हिस्ट्री देख सकते हैं। अगर आप इस हिस्ट्री को रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको टॉप राइट कॉर्नर में ये थ्री डॉट्स पर क्लिक करना होगा और इसके बाद डिलीट डुओ हिस्ट्री ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस कॉन्टैक्ट की पूरी कॉल हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है add to the home screen. इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस कॉन्टैक्ट के कन्वर्सेशन को अपने मोबाइल की होम स्क्रीन में ऐड कर सकते हैं और डायरेक्ट अपनी होम स्क्रीन से ही इस कॉन्टैक्ट को ओपन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ब्लॉक यूजर ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस कॉन्टैक्ट को ब्लॉक कर सकते हैं। Report abuse and block option पर क्लिक करके आप इस यूजर को ब्लॉक करने के साथ साथ रिपोर्ट भी कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। इसके बाद यहाँ पर भी डिलीट डुओ हिस्ट्री ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस यूज़र के साथ अपने टोटल कन्वर्सेशन को डिलीट कर सकते हैं, पूरी हिस्ट्री डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्रिएट ग्रुप ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस कॉन्टैक्ट के साथ ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं और उस Google Duo ग्रुप में अदर कॉन्टैक्ट्स को भी ऐड कर सकते हैं, ग्रुप कन्वर्सेशन कर सकते हैं, ऑडियो वीडियो कॉल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर लास्ट में ऑप्शन दिया गया है सेंड फीडबैक। इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप Google Duo से रिलेटेड किसी भी प्रॉब्लम का फीडबैक सेंड कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करवा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक आप समझ गए होंगे कि अपने Google Duo कॉन्टैक्ट्स को ओपन करके आप कौन-कौन से फीचर्स को यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं Google Duo के अदर फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर टॉप राइट कॉर्नर में ये थ्री वर्टिकल डॉट्स पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह से कुछ और ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइज यहाँ से आप Google Duo की सेटिंग्स पेज में पहुँच सकते हैं, अपने फ्रेंड्स को इनवाइट करके Google Duo ज्वाइन करवा सकते हैं और कैसे Google Duo आपकी प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करता है वो आप यहाँ पर प्राइवेसी इन डुओ ऑप्शन पर क्लिक करके देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर भी हेल्प एंड फीडबैक ऑप्शन पर क्लिक करके आप किसी भी टेक्निकल इश्यू से रिलेटेड प्रॉब्लम को रिपोर्ट कर सकते हैं, Google हेल्प सेंटर से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope यहाँ तक आप Google Duo के सभी फीचर्स के बारे में अच्छे से समझ गए होंगे। अब बढ़ते हैं आगे और जानते हैं Google Duo की सेटिंग्स के बारे में। तो दोस्तों इसके लिए यहाँ पर आपको सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, जिसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में Google Duo की सभी अलग-अलग सेटिंग्स आपके सामने आ जाएंगी। तो गाइस यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है अकाउंट, जहाँ पर आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर देख सकते हैं। इस ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह से आपकी पर्सनल अकाउंट इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी। तो गाइस अगर आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इजीली कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको चेंज ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद एक पॉपअप ओपन होगा। तो इस पॉपअप में कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर बदल सकते हैं। अब अगर आपने अभी तक अपना Google अकाउंट Google Duo में ऐड नहीं किया है तो यहाँ पर ऐड अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपनी जीमेल आईडी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस तरह से एक पॉपअप ओपन होगा, जिसमें आपकी Google आईडी आपको शो हो जाएगी अगर आपने पहले से ही Google पर लॉगिन किया है। यहाँ पर आपको सिंपली एग्री ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपका Google अकाउंट Google Duo में ऐड हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो और ऑप्शंस हाईलाइट हो जाएंगे। यहाँ पर रीचेबल विद ईमेल एड्रेस का ये ऑप्शन आपको यहाँ पर शो हो जाएगा, जो बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल होगा, जिससे कि कोई भी यूज़र आपकी ईमेल आईडी के थ्रू आपको Google Duo पर कांटेक्ट कर सकता है। अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं तो इस ऑप्शन को डिसेबल कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप चाहते हैं कि जिन्हें Google Duo यूज़र्स के पास आपकी ईमेल आईडी है वो आपको आपकी ईमेल आईडी के थ्रू फाइंड करके आपको कांटेक्ट कर पाएँ तो इस ऑप्शन को इनेबल ही रहने दीजिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर टीवी साइन इन ऑप्शन पर क्लिक करके आप टीवी पर अपने Google Duo अकाउंट को एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपके फ़ोन का वाईफाई ऑन होना चाहिए और सेम नेटवर्क से टीवी भी कनेक्ट होना चाहिए, तभी टीवी पर आप Google Duo अकाउंट को एक्सेस कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप remove Google account from Duo option पर क्लिक करके अपना Google अकाउंट यानी कि जीमेल आईडी Google Duo से रिमूव कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको रिमूव ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपका ऐड किया हुआ Google account Google Duo account से रिमूव हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है मैनेज हिस्ट्री। इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप Google Duo की हिस्ट्री को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर ये दो ऑप्शंस आपके सामने आएंगे, तो इनमें delete items in history option पर आप जैसे क्लिक करेंगे इस तरह से एक पॉपअप ओपन होगा। इस पॉपअप में by default never option selected रहता है, जिससे कि Google Duo की जो हिस्ट्री है वो ऑटोमेटिकली डिलीट नहीं होती है। अगर आप यहाँ पर थर्टी डेज ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो तीस दिनों के बाद ऑटोमेटिकली Google Duo की हिस्ट्री डिलीट हो जाएगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि दो महीनों के बाद Google Duo की हिस्ट्री ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाए तो यहाँ पर आप सिक्सटी डेज ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज ऑटो डिलीट नहीं करना है तो नेवर ऑप्शन को ही सिलेक्ट रहने दीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है डिलीट ऑल हिस्ट्री नाउ। इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप तुरंत Google Duo की पूरी हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस तरह से एक पॉपअप ओपन होगा, तो इसमें डिलीट ऑप्शन पर क्लिक करते ही Google Duo की ऑल हिस्ट्री क्लियर हो जाएगी। Google Duo का होम पेज ब्लैंक हो जाएगा। अब अगर दोस्तों आपको अपना Google Duo अकाउंट डिलीट करना है तो वो भी आप यहाँ से इजीली कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको डिलीट डुओ अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद एक पॉपअप ओपन होगा, तो इसमें डिलीट ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपका Google Duo अकाउंट डिलीट हो जाएगा। सेटिंग्स पेज में दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है call settings. Call settings option पर क्लिक करते ही कुछ और ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइस यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया गया है knock knock for this device. इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप यहाँ से इस सेटिंग को ऑन ऑफ कर सकते हैं। अगर यह ऑप्शन डिसेबल है तो कोई भी आपका फ्रेंड जिसकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में आप ऐड हैं उसे अगर आप Google Duo के थ्रू वीडियो कॉल कर रहे हैं तो रिंग के दौरान ही वो आपकी लाइव वीडियो देख सकता है। कॉल उठाने से पहले ही उसे आपकी वीडियो शो होती रहेगी। अगर आप ऐसा नहीं चाहते तो इस ऑप्शन को ऑन ही रहने दीजिए।
इसके बाद दोस्तों कॉल सेटिंग्स पे नेक्स्ट ऑप्शन है मिरर मोड। ये ऑप्शन अगर इस तरह से इनेबल है तो सामने वाले पर्सन जिसको आप वीडियो कॉल कर रहे हैं उसे वीडियो कॉल में आपकी पोजीशन ऐसी दिखाई देगी जैसे फेस टू फेस किसी पर्सन से बात करते हैं। वीडियो कॉलिंग के दौरान मोबाइल का फ्रंट कैमरे का यूज़ होता है जिसमें वीडियो रिफ्लेक्शन उल्टा शो होता है, लेफ्ट हैंड राइट की तरफ शो होता है और राइट पोर्शन लेफ्ट की तरफ शो होता है। ऐसे में अगर ये ऑप्शन इनेबल है तो सामने वाले को वीडियो चैट में आप ऐसे दिखाई देंगे जैसे फेस टू फेस बात करते टाइम दिखाई देते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है डुओ मूवमेंट्स। इस ऑप्शन को अगर आप इनेबल कर देंगे तो इसके बाद जब भी आप Google Duo पर वीडियो चैट कर रहे होंगे, ग्रुप वीडियो चैट कर रहे होंगे और इस दौरान आप इसका स्क्रीनशॉट लेते हैं तो वो स्क्रीनशॉट आपके साथ साथ उन सभी यूजर्स को मिल जाएगा जो आपके साथ में वीडियो चैट कर रहे होंगे। उनके कैमरा रोल में आपका लिया हुआ स्क्रीनशॉट ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा और साथ ही उनको इसका नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। ठीक इसी प्रकार से अगर अदर पर्सन भी आपके साथ होने वाली वीडियो कॉलिंग का स्क्रीनशॉट लेते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपको भी तुरंत मिल जाएगा और आपके कैमरा रोल में उनका लिया हुआ स्क्रीनशॉट ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है डेटा सेविंग मोड। इस ऑप्शन को अगर आप इनेबल कर देंगे तो इसके बाद Google Duo पर वीडियो कॉलिंग के दौरान आपका काफ़ी मोबाइल डेटा सेव होने वाला है, क्योंकि इसके बाद वीडियो चैट में जो वीडियो की क्वालिटी है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट होके रेड्यूस हो जाएगी और आपका अननेसेसरी डेटा यूसेज पर लिमिट लग जाएगी। तो दोस्तों अगर आप Google Duo यूज़ करते हुए अपना डेटा सेव करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को इनेबल ज़रूर कर लीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है add Duo calls to device call history. तो गाइस यह ऑप्शन बाय डिफॉल्ट ऑफ रहता है, अगर आप इसे इनेबल कर देंगे तो Google Duo की कॉल हिस्ट्री आपके मोबाइल की जो मेन कॉल हिस्ट्री है उसमें शो होना स्टार्ट हो जाएगी। इसके लिए आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक पॉपअप ओपन होगा जिसमें आपकी फ़ोन कॉल लॉग्स का एक्सेस मांगा जाएगा। तो गाइस एक्सेस देने के लिए यहाँ पर आपको अलाउ ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद add Duo calls to device call history option यहाँ से रिमूव हो जाएगा और इसके बाद से Google Duo की कॉल हिस्ट्री आपको मेन फ़ोन ऐप की कॉल लॉग्स में शो होना स्टार्ट हो जाएंगी। कॉल सेटिंग्स के बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है मैसेज सेटिंग्स। तो गाइस इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही ये दो ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। इनमें सेव मैसेजेस ऑप्शन को आप इनेबल रखते हैं तो Google Duo पर मिलने वाले वॉइस या फिर वीडियो मैसेज और फोटोज या नोट्स आपके डिवाइस में भी सेव हो जाएंगे। अगर ये ऑप्शन डिसेबल है तो ऐसा नहीं होता है। डुओ पर मिलने वाले सभी मैसेज ऑटोमेटिकली 24 आवर्स के बाद डिलीट हो जाते हैं। अगर आप डिलीट नहीं करना चाहते हैं, अपनी डिवाइस में सेव करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को ऑन ही रहने दीजिए। इसके बाद कैप्शंस फॉर मैसेज का ऑप्शन दिया गया है, अगर आप इस ऑप्शन को ऑन कर देंगे तो Google को आपके ऑडियो कंटेंट की परमिशन मिल जाएगी, जिसके बाद वॉइस मैसेजेस या फिर वीडियो मैसेजेस में जो ऑडियो है Google उसे ट्रांसक्राइब करना स्टार्ट कर देगा। और इसके बाद जब भी आपको Google Duo पर कोई वॉइस मैसेज मिलेगा आप उसे सुनने के साथ साथ पढ़ भी सकते हैं। आपकी मोबाइल स्क्रीन पर वॉइस मैसेज या फिर वीडियो मैसेज के जो कंटेंट है वो लिखे हुए आना शुरू हो जाएंगी। इस फीचर को ऑन करने के लिए आपको इस टॉगल बटन पर क्लिक करना है, जिसके बाद एक पॉपअप ओपन होगा तो इसमें टर्न ऑन ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, जिसके बाद ये फीचर ऑन हो जाएगा और इसके बाद Google आपके ऑडियो कंटेंट की ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट कर देगा। हालांकि Google आपके ऑडियो कंटेंट को अपने पास स्टोर नहीं करेगा, सिर्फ आपको कैप्शन शो करने के लिए ऑडियो कंटेंट यूज़ करेगा। इस फीचर का फ़ायदा आपको तब मिल सकता है जब मान लीजिए अगर आप किसी शोर वाली जगह पर हैं और ऐसे में आपको कोई ऑडियो या फिर वीडियो मैसेज मिलता है जिसे आप नॉइज़ की वजह से सुन नहीं पा रहे हो, ऐसे में आप ऑडियो कंटेंट को पढ़कर वॉइस या फिर वीडियो मैसेज को समझ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है नोटिफिकेशंस। इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप Google Duo app की सभी नोटिफिकेशंस को मैनेज कर सकते हैं, उसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर आपके फ़ोन की जो नोटिफिकेशन सेटिंग्स है वो ओपन हो जाएंगी, जिन्हें आप Google Duo पर भी अप्लाई कर सकते हैं और इनकमिंग कॉल्स या मैसेजेस की नोटिफिकेशंस को मैनेज कर सकते हैं, ऑन ऑफ कर सकते हैं, या फिर ग्रुप नोटिफिकेशंस, रिमाइंडर या फिर अदर अलर्ट्स को अपने फ़ोन के साथ साथ Google Duo के लिए भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। नोटिफिकेशंस के बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है चूज थीम। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही एक पॉपअप ओपन होगा, तो इसमें by default system default option selected होगा, जिसके थ्रू आपके डिवाइस की थीम Google Duo पर अप्लाई होती है। अगर आप अपने फ़ोन को डार्क मोड में करेंगे तो Google Duo भी डार्क हो जाएगा और अगर आप अपने फ़ोन में लाइट मोड ऑन करेंगे तो Google Duo भी लाइट मोड में हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर डार्क ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो Google Duo always dark mode में रहेगा, या फिर लाइट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो हमेशा Google Duo app light mode में रहेगी। फिर चाहे आपका फ़ोन लाइट मोड में हो या डार्क मोड में, यहाँ पर इसका कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। फाइनली दोस्तों हम पहुंच चुके हैं लास्ट ऑप्शन में, जो है ब्लॉक्ड यूजर्स। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने उन सभी यूजर्स की लिस्ट आ जाएगी जिन्हें आपने Google Duo पर ब्लॉक किया होगा। इसके साथ ही यहाँ पर आप टॉप राइट कॉर्नर में कॉन्टैक्ट ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट से किसी भी कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करके ब्लॉक भी कर सकते हैं। अब अगर आपको अपनी ब्लॉक लिस्ट में से किसी कॉन्टैक्ट को वापस अनब्लॉक करना है तो इस तरह से आपको उसके प्रोफाइल नेम पर क्लिक करना है और पॉपअप में अनब्लॉक ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद ब्लॉक पर्सन वापस अनब्लॉक हो जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स Google Duo पर आप किसी भी कॉन्टैक्ट को ब्लॉक या फिर अनब्लॉक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope Google Duo की all settings की ये जानकारी आपको हेल्पफुल लगी होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलता हूं दोस्तों आपको इसी तरह की नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।